दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे emergency को लेकर। emergency तब और अब, हम आज emergency को कैसे देखते हैं। emergency जब लागू की गई इस देश में, बहुत सारे जो नए लोग हैं, युवा पीढ़ी है, उसको मालूम नहीं होगा, ख़ासकर जब वो इतिहास की किताबें अगर नहीं पढ़े हों तो उनको मालूम भी नहीं होगा कि emergency क्या थी। लेकिन emergency हमारे इतिहास में, हमारे आधुनिक जो भारतीय समाज है, लोकतांत्रिक जो हमारी राजनीति है, उसके हिसाब से उसके अंदर एक बहुत बड़ा, एक बहुत महत्वपूर्ण एक चैप्टर है हमारे समाज का, हमारे देश का, कि कैसे जो हमारे राजनीतिक अधिकार हैं वो कैसे स्थगित कर दिए गए थे, ख़त्म कर दिए गए थे और कुछ समय के लिए ऐसा लगा कि ये देश तानाशाही की तरफ जा रहा है। लेकिन हालात इस तरह के पैदा हुए कि फिर मिसेस गांधी को, जो श्रीमती indira gandhi प्रधानमंत्री उस समय थीं, उनको चुनाव कराना पड़ा और emergency का वो जो काला दौर है वो ख़त्म किया गया। लेकिन हम आपको बताना चाहते हैं कि दरअसल ये emergency की शुरुआत कैसे हुई थी। emergency की शुरुआत दोस्तों एक चुनाव याचिका के कारण हुई। कैसे हुई? 1971 में श्रीमती indira gandhi की जो congress पार्टी थी, आप जानते हैं कि उसके पहले विभाजन हो चुका था congress में। मिसेस गांधी को प्रचंड बहुमत मिला था। 518 जो सीटें थीं लोकसभा की उस वक्त, उसमें तीन सौ बावन सीटें congress पार्टी को मिली थी, indira gandhi की congress को, क्योंकि जो दूसरा जो congress का फैक्शन था जो अलग हो गया था, दरअसल वो congress पार्टी अपने को कहता था और मिसेस गांधी की पार्टी को congress इंदिरा या congress आई कहा जाता था। विपक्षी जो congress थी, जो मुख्य congress थी उस समय के लिए, उसको इक्यावन सीटों पर सिमट जाना पड़ा। यानी एक तरह से देश की जनता ने जो जनादेश मिला इकहत्तर के चुनाव में, वो साबित कर दिया कि श्रीमती indira gandhi की अगुवाई वाली congress ही असली congress है। लेकिन हुआ ये कि दो हज़ार माने उन्नीस सौ चौहत्तर आते आते congress पार्टी में एक गहरा संकट पैदा हो गया है। और दोस्तों वो संकट क्या था? संकट था कि इलाहाबाद हाई कोर्ट के माननीय न्यायाधीश जगमोहन लाल सिन्हा ने 12 जून सन 1975 के अपने एक ऐतिहासिक फैसले में ये कहा कि श्रीमती indira gandhi ने रायबरेली से जो चुनाव लड़ा उसमें सरकारी मशीनरी का प्रयोग किया गया है, जो सरकारी सेवक थे उनका दुरुपयोग किया गया है और राजनारायण जी ने, ये समाजवादी थे, सोशलिस्ट पार्टी के थे, उन्होंने ये याचिका दायर की थी और उन्होंने जो याचिका दायर की थी उन्होंने खासकर यशपाल कपूर जो श्रीमती indira gandhi के सेक्रेटरी थे उनके हवाले ये कहा था कि कैसे सरकारी कर्म कर्मियों का इस्तेमाल श्रीमती indira gandhi ने चुनाव लड़ने में किया।
ऐतिहासिक फैसले में इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज ने श्रीमती indira gandhi को चुनाव लड़ने से छह साल के लिए अयोग्य घोषित कर दिया। उनकी जो, उनका जो निर्वाचन था उसको अवैध घोषित कर दिया। तब सुप्रीम कोर्ट में जो ग्रीष्मकालीन, जो समर वेकेशन के जो जज थे वो थे वीके कृष्ण अय्यर साहब। उन्होंने 24 जून को हाई कोर्ट के फैसले पर एक तरह से आंशिक स्थगन, स्टे हल्का सा देते हुए, पार्शियल स्टे देते हुए श्रीमती indira gandhi को एक बड़ी राहत भी दी और वो ये कि संसद में वो बनी रह सकती हैं, पर किसी मामले में वोट नहीं दे सकती, यानी वो प्रधानमंत्री बनी रह गई। उसी दिन जेपी ने रामलीला ग्राउंड में, जयप्रकाश नारायण ने रामलीला ग्राउंड की एक रैली में श्रीमती indira gandhi के इस्तीफे की मांग की और उनकी तानाशाही भरे आदेशों को न मानने का सेना पुलिस से आह्वान भी कर दिया। ये बहुत ज़रूरी बात है बताना आपको कि इसके पहले बिहार, गुजरात कई जगह पर बहुत सारे आंदोलन चल रहे थे और महंगाई के खिलाफ आंदोलन थे, करप्शन के खिलाफ आंदोलन थे। लड़कों ने गुजरात में अपने हॉस्टल में फीस वगैरह बढ़ाए जाने पर अपने खाने खाने पीने की जो चीज़ें थी मेस में, उनकी जो, उनका जो जो पैसा बढ़ा था उसको लेकर आंदोलन छेड़ रखा था। गुजरात और बिहार दो खास तौर पे बहुत ही सक्रिय राज्य बन गए थे। लेकिन दिलचस्प ये हुआ कि जब ये रामलीला ग्राउंड वाली जो बैठक हुई, उसके बाद, उसी के बाद आपको मैं बताऊं कि emergency घोषित कर दी गई। जेपी को पहले गिरफ्तार किया गया, उसके बाद देश के जितने प्रमुख नेता हैं उन सबको गिरफ्तार कर दिया गया। तो इस तरह से emergency की दोस्तों शुरुआत हुई और उस दौर में जितने लोग जेल में गए उनके जो समर्थक थे बाहर, उन्होंने कोशिश की कि रेजिस्टेंस बिल्ड किया जाए, प्रतिरोध किया जाए, लेकिन पार्टियों की ओर से उतना प्रति, अगर देखा जाए रेजिस्टेंस तो नहीं था जितना छोटे-छोटे संगठनों की तरफ से, छात्र और युवाओं की तरफ से था। केरल में हमने देखा कि engineering college, regional engineering college के छात्र राजन को कैसे रहस्यमय ढंग से गायब कर दिया गया था। बहुत सारे ऐसे लोग थे जो उस वक्त सफ़र किए थे। लेकिन अगर हम emergency को उस वक्त और आज के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं तो हमारे मौजूदा प्रधानमंत्री इस emergency को मानते हैं कि वो भारत के, स्वतंत्र भारत के इतिहास का एक ब्लैक डे, एक, एक बहुत ही काला दौर था, हम भी मानते हैं। लेकिन ये ग्लोरीफाई करना कि आज का दौर बहुत महान है और तब का दौर बहुत ख़राब था, दोस्तों इसके बारे में ज़रूर आपसे बात होनी चाहिए।
प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने भारत की संसद में, लोकसभा में पर्टिकुलरली कल 25 जून को उन्होंने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर पेश धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा करते हुए, बल्कि लोगों से जो भी सवाल उठे थे उसके जवाब में एक तरह से अपनी सरकार का बचाव करते हुए, पक्ष रखते हुए कहा कि ये emergency का दौर नहीं है, हमारे यहाँ लोकतंत्र है। उन्होंने ये भी कहा कि ज़बरदस्ती किसी को जेल में नहीं डाला जाता, ये न्यायपालिका सब कुछ करती है, कोई जेल में नहीं डाला जा रहा है, बदले की भावना से किसी पर कार्रवाई नहीं होती है। ये सब बातें उन्होंने कही। एक तरह से उन्होंने अपनी सरकार के डेमोक्रेटिक जो तौर तरीके हैं या ये साबित करने की कोशिश की कि emergency बहुत बुरी थी, जो लोग आज के दौर को emergency से भी बुरा बता रहे हैं, दरअसल एक तरह से नरेंद्र modi जी उनका जवाब दे रहे थे। क्योंकि बहुत सारे लोग समाज में आज कह रहे हैं कि emergency तो बुरी थी ही, लेकिन आज का दौर दौर शायद emergency से भी ज़्यादा बुरा है। अब सवाल यही उठता है कि क्या चौहत्तर पचहत्तर जैसी डेमोक्रेसी भी बची है आज? अगर emergency से जस्ट पहले का दौर देखें, जब emergency लागू की गई थी, क्या हम उससे बुरे दौर में आज हैं? एक सवाल पूछा जा सकता है कि जो आ, उस वक्त जो हुआ था वो क्या हुआ था? लोक प्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन की किसी धारा के तहत क्या आज प्रधानमंत्री की बात छोड़िए, किसी मंत्री, मुख्यमंत्री या सत्ताधारी दल के किसी बड़े नेता के खिलाफ भी कोई कार्रवाई हो सकती है क्या? अंतिम बार देश के किसी बड़े नेता के खिलाफ जो कार्रवाई हुई थी वो जुलाई सन उन्नीस सौ निन्यानवे में बाल ठाकरे साहब के खिलाफ हुई, जब राष्ट्रपति के आर नारायणन ने चुनाव आयोग की याचिका को सुप्रीम कोर्ट से हरी हरी झंडी मिलने के बाद कार्रवाई के लिए अपनी सहमति दे दी थी। ठाकरे साहब विले पार्ले विधानसभा चुनाव क्षेत्र जो मुंबई में आता है, अपने उम्मीदवार के पक्ष में धार्मिक भावनाएं भड़काने का आरोप उन पर लगा था और जो पड़ताल जब आयोग ने की तो वो सही पाया। उन्हें छह साल के लिए चुनाव लड़ने या मताधिकार से वंचित कर दिया गया। पर क्या मैं ये सवाल करता हूं कि क्या कोलकाता में भाजपा अध्यक्ष के रोड शो में 2019 के लोकसभा चुनाव में राम, सीता, हनुमान, बाली, सुग्रीव आदि के मुखौटे लगाकर जय श्री राम की सेना का रूपक रचकर पूरे चुनाव को जिस तरह धार्मिक रंग में रंगा गया, हम सवाल करते हैं भाई, पूछना चाहते हैं कि आज किसी तरह की कार्रवाई की बात कोई सोच सकता है? सन 2019 के लोकसभा चुनाव में सिर्फ कोलकाता ही नहीं, अनेक जगहों पर धार्मिक भावनाओं का भरपूर इस्तेमाल किया गया।
क्या आयोग ने, निर्वाचन आयोग ने लोक प्रतिनिधित्व कानून की धारा के हिसाब से, क्या मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के हिसाब से किसी तरह की कार्रवाई उसने की? लोगों ने हस्तक्षेप किया, लोगों ने याचिकाएं दी, लेकिन फिर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। न्यायालयों द्वारा भी कोई हस्तक्षेप नहीं किया गया। क्या बताता है? क्या आज की हमारी डेमोक्रेसी वह भी नहीं है जो सन चौहत्तर पचहत्तर में emergency लगने के ऐन पहले थी, जब एक ताकतवर प्रधानमंत्री को हाई कोर्ट में एक न्यायाधीश के सामने जो मामला जाता है उस पर एक फैसला आता है और उस फैसले से पूरे देश की डेमोक्रेसी डिरेल हो जाती है, जबकि वो फैसला लोकतंत्र के पक्ष में था। लेकिन श्रीमती indira gandhi जिनके पास बहुमत था वो और तानाशाह बन गई। लेकिन जनता ने रजिस्ट किया, लोगों ने रजिस्ट किया। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि उन्होंने ये किया वो किया। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और bjp के लोग कह रहे हैं कि emergency के खिलाफ सबसे बड़ी लड़ाई उन्होंने लड़ी। दोस्तों, मैं कुछ कोट करके, उद्धृत करके आपके सामने रखना चाहता हूं और ये बातें डॉक्यूमेंटेड हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के उस वक्त चीफ थे बाला साहब देवरस साहब। उन्होंने 22 अगस्त 1975 को यरवड़ा जेल से श्रीमती indira gandhi को एक खत लिखा था और उसमें क्या उन्होंने कहा था? उन्होंने कहा था कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सार्वजनिक शांति, कानून व्यवस्था और आंतरिक सुरक्षा में कभी बाधा नहीं बनता। मेरी प्रार्थना है कि आप संघ को प्रतिबंध से मुक्त करें। उस वक्त बाला साहब देवरस यरवड़ा जेल में थे और rss प्रतिबंधित किया गया था। उन्होंने फिर rss चीफ ने 10 नवंबर 1975 को फिर एक लेटर लिखा श्रीमती indira gandhi को और उसमें उन्होंने क्या कहा, अब आप सुनिए। उच्चतम न्यायालय के पांच न्यायाधीशों की पीठ ने आपके यानी श्रीमती indira gandhi के चुनाव को वैध ठहराया है सर्वसम्मति से, इसके लिए आपका हार्दिक अभिनंदन। जेपी आंदोलन से हमारा कोई संबंध नहीं, आपसे मिलने मिलने का मैं इच्छुक हूं। बाला साहब देवरस ने ये चिट्ठी श्रीमती indira gandhi को भेजी, लेकिन श्रीमती indira gandhi ने उनसे मिलने में किसी तरह की दिलचस्पी नहीं दिखाई। अब मैं आपको ये भी बता दूं, हम किसी की निंदा आलोचना निरर्थक ढंग से बेवजह नहीं कर रहे हैं, लेकिन क्या ये बात सही नहीं है कि emergency में जब अठहत्तर बल्कि सत्तर अठहत्तर के साल के थे बुजुर्ग, मोरारजी भाई जेल में थे, जेपी जेल में थे, उनकी तो किडनी भी खराब हो गई जेल में, और तमाम और बड़े बुजुर्ग नेता भी जेल में थे, लेकिन हमारे पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जो rss bjp के बड़े चेहरे थे, उस समय जनसंघ थी, आ, उन्होंने तो कुछ एक दिन के बाद उनको पेरोल मिल गई और वो पेरोल पर बाहर भी रहे लंबे समय तक।
मैं ये नहीं पूछ कहना चाहता कि कौन नेता जेल में गया, कौन नहीं गया। बहुत सारे लोग जो आज देश के बड़े ओहदों पर हैं, बड़े पदों पर हैं, वो जेल भी नहीं गए थे। बहरहाल जेल न जाने से और जेल जाने से कोई आ, कोई emergency या तानाशाही के खिलाफ संघर्ष में उसकी उसकी ऊर्जा या उसकी तीव्रता को हम कम नहीं आंक रहे हैं। लेकिन हमारा ये कहना है कि ये कहना कि emergency के खिलाफ rss ने ही केवल फाइट किया इस देश में और किसी ने नहीं, मुझे लगता है ये बहुत ही हास्यास्पद है, जैसा कि बहुत सारे लोग दो दिन से कहे जा रहे हैं। उस वक्त लेफ्ट के लोग, खासकर सीपीआईएम से लेकर के और दूसरी और जो वामपंथी की धाराएँ थीं, उन लोगों ने भी लगातार लड़ाइयाँ लड़ी। कई बड़े नेता जेल में थे वामपंथी दलों के, सोशलिस्ट थे, हैं, congress पार्टी के वे लोग खासकर जो विरोध में आ गए थे श्रीमती indira gandhi के, वे लोग भी जेल में थे। तो emergency के खिलाफ जो संघर्ष था वो केवल किसी एक धारा का नहीं था, जैसा कि साबित करने की आज कोशिश की जा रही है। अगर emergency के कॉन्टेक्स्ट में हम आज का संदर्भ देखें तो आज हालात क्या हैं देश के। अगर संस्थाओं को हम देखें, चाहे वो प्रेस हो, चाहे वो संवैधानिक संस्थाएँ हों, प्रशासनिक संस्थाएँ हैं, सारी की सारी संस्थाओं पर एक खास ढंग की छाया आपको दिखाई दे रही है। ऐसा लगता है कि जैसे उनकी जीवंतता खत्म हो गई है, उनकी उनके अंदर की शक्ति खत्म हो गई है। बहुत सारे लोग कहते हैं, जैसे कल भी कहा गया कि प्रेस के आज़ादी के बारे में कि प्रेस की आज़ादी छीन ली गई थी emergency में। बिल्कुल सही, प्रेस की आज़ादी छीन ली गई थी, लेकिन फिर भी प्रेस जीवंत था कुछ हलकों में। लोगों ने अपने पेजेस ब्लैक कर दिए थे, लोग एडिटोरियल जो लिखते थे उस जगह खाली रख देते थे। लेकिन आज हालत क्या है? आज खूब लिखे जा रहे हैं, लेकिन सिर्फ सरकार के प्रचार में। कुछ लोग इसको गोदी मीडिया कहते हैं, कुछ लोग modi मीडिया कहते हैं, कुछ लोग मृदंग मीडिया कहते हैं। तब टेलीविज़न नहीं था, और टेलीविज़न नहीं था, केवल अखबार थे, लेकिन अखबारों में कुछ संपादक तब भी बचे हुए थे जो किसी कीमत पर कंप्रोमाइज नहीं कर सकते थे। लेकिन आज क्या हाल है? इक्का दुक्का कुछ संपादक हैं जो बचे हुए हैं, लेकिन वो भी मजबूरी में समझौता, एक ऐसा लगता है कि किसी समझौते के तहत वो भी काम करने के लिए अब अभिशप्त से हैं। और टेलीविज़न चैनल्स, उनका अगर बड़ा हिस्सा देखा जाए तो वो सत्ताधारी दल के कार्यकर्ता में तब्दील हो गए हैं। क्या emergency में ऐसा था? अगर पत्रकारों का हिसाब देखें आप, मणिपुर में पिछले साल किशोर चंद्र वांगखेम नाम के एक पत्रकार, उन्होंने लिख क्या दिया, बोल क्या दिया और क्या बोला? उन्होंने कहा कि मणिपुर के मुख्यमंत्री जो हैं इस वक्त, वो प्रधानमंत्री modi के हाथ की कठपुतली बने हुए हैं। सिर्फ इसी एक वाक्य पर वो एनएसए में गिरफ्तार कर लिए गए। अभी यूपी में क्या हुआ, कुछ ही दिन पहले प्रशांत कनौजिया नाम का एक पत्रकार एक ट्वीट पर जेल चला गया, तीन अन्य पत्रकार भी जेल में। उसी खबर को कवर कवर करने के कारण उसमें एक महिला पत्रकार भी थी जिनको ऐसा हुआ, गिरफ्तार कर लिया गया। गौरी लंकेश और शुजात बुखारी दो वरिष्ठ पत्रकार मारे जा चुके हैं जो एडिटर रैंक के।
150 से अधिक पत्रकारों पर इस वक्त देश में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट या डिफेमेशन के मुकदमे हो रहे हैं। भारतीय प्रेस की आज़ादी या अभिव्यक्ति की आज़ादी में इस वक्त भारत कहाँ खड़ा है? अगर आंकड़े देखें, 180 देशों के इंडेक्स में भारत 140वें नंबर पर है। दक्षिण सूडान एक पर, म्यांमार 138 पर, फिलीपींस 134 पर, कतर 128 पर, श्रीलंका 126 पर, अफगानिस्तान भी 121 पर है। पाकिस्तान 142 पर है। हम खुश हो सकते हैं कि हमारा जो निकटतम तथाकथित शत्रु है वो हमसे भी बुरी हालत में है। डेमोक्रेसी के इंडेक्स में भारत इकतालीसवें नंबर पर है, 41, जबकि दुनिया के जो फंक्शनल डेमोक्रेटिक नेशंस हैं उनमें उनकी संख्या अपने आप में बहुत कम है, तब भी भारत उसमें इकतालीसवीं पोजीशन पर है। इतनी बुरी स्थिति है। अब आप सोचिए, हमें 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 दोषपूर्ण जनतंत्र कहा गया है उस इंडेक्स में जो डेमोक्रेसी का इंडेक्स है। एक ज़माना था जब लाल कृष्ण आडवाणी जी ने कहा था कि emergency के दौरान जब प्रेस को कहा गया कि झुको तो वो रेंगने लगा था। आज तो मटियामेट कर दिया गया है। ऐसा लगता है कि प्रेस को प्रेस प्रचार कर रहा है, प्रेस केवल सत्ता का गीत गा रहा है। तो ये जो हालात थे, जो कहा जा रहा है कि emergency में प्रेस पर सेंसरशिप थी, आज तो सेंसरशिप लगाने की भी शायद ज़रूरत नहीं रह गई है। और ये कहा जाना कि 25 जून यानी पाप कभी मिटेंगे नहीं emergency के, ठीक है, congress पार्टी वाकई उस इतिहास से अपने को अलग नहीं कर सकती है, लेकिन क्या 30 जनवरी के पाप मिट गए? नाथूराम गोडसे की एक पूजक को, उसके उसको पूजने वाली एक महिला को संसद में जगह मिली है। जितने लोग emergency में मारे गए उसके 40 गुना तो सिर्फ नोटबंदी में मारे गए। यह भी एक उदाहरण है आज का। अभी देखा जाए कि संसद में प्रधानमंत्री जी ने बहुत सारी बातें emergency की की, बुरी स्थितियों की चर्चा की, और जरूरी है चर्चा करना, इतिहास से सबक लेना चाहिए, लेकिन मुजफ्फरपुर का जिक्र उन्होंने कतई नहीं किया, जहां 200 बच्चों की जान जा चुकी है। तो दोस्तों, ये जो हालात हैं आज देश के, जहां आप गरीब अगर हैं, अगर आप लाचार हैं, अगर आप दलित हैं, उत्पीड़ित समाज के हैं, तो आपके पक्ष में अगर कोई कुलीन समाज का व्यक्ति, कोई सवर्ण समाज का बौद्धिक भी आवाज़ उठाता है तो उसको जेल में डाल दिया जाता है, उसको देशद्रोही बताया जाता है। ऐसा लगता है कि देशद्रोह एक ऐसी बला हो गई है कि गरीबों के पक्ष में अगर कोई खड़ा होता है तो वह बला अचानक जाग जाती है। तो ये जो हालात हैं दोस्तों देश के, मैं नहीं समझता कि emergency के बारे में कोई अगर हमें सबक देता है, कोई हमें लेसन देता है, हमें कोई पाठ पढ़ाता है कि वो बहुत बुरा दिन था और आज का दिन बहुत चमकीला है, तो हम उस पर यकीन करें।
मुझे याद आ रहा है कि देश के गृह मंत्री उस वक्त थे rajnath singh जी। पिछले साल उन्होंने एक बड़ी बा, अजीब बात कही। उन्होंने कहा कि हमारे देश में असहिष्णुता, उन दिनों इंटॉलरेंस की बात चल रही थी, उन्होंने कहा कि हमारे देश में इंटॉलरेंस सिर्फ तीन बार, तीन मौकों पर दिखा है। पहला क्या? पार्टीशन, दूसरा emergency और तीसरा सिख विरोधी उन्नीस सौ चौरासी के दंगे। अब मुझे समझ में नहीं आता कि 2002 के दंगों को कैसे वो भूल गए। मुझे ये भी नहीं समझ में आता कि इस देश के आज़ाद होने के बाद से जो लगातार समय-समय पर देश के विभिन्न कोनों में जो कम्युनल राइट्स हुए, उनको क्या rajnath singh जी और उनकी पार्टी ने इंटॉलरेंस का नतीजा नहीं माना, कम्युनल इंटॉलरेंस का। मुझे ये नहीं समझ में आया कि गौरी लंकेश, प्रोफेसर कलबुर्गी, नरेंद्र दाभोलकर, गोविंद पनसारे की तमाम इस तरह की जो इंटेलेक्चुअल्स की हत्याएं हुई हैं, उनको क्या उन्होंने असहिष्णुता का एक नतीजा नहीं माना? क्यों नहीं? अभी हाल की बात अगर मैं करूं, इस वक्त जब हम आपसे रूबरू हैं, अभी झारखंड में जो ताज़ा ताज़ा तबरेज सहित दो दर्जन से अधिक लोग जो सारे अल्पसंख्यक हैं देश में, उनकी मॉब लिंचिंग में उनकी मौतें हुई हैं। और झारखंड की बात अगर मैं करूं तो तीन लोग तो एक ही रीजन में मार डाले गए हैं, तबरेज सहित, जो हाल में जिनकी मॉब लिंचिंग हुई है। तो ये जो कहना rss के नेताओं का कि bjp के नेताओं का, मौजूदा सत्ताधारी नेताओं का कि सब कुछ जो भारत में लोकतंत्र को छीनने का, लोकतंत्र को ख़त्म करने का जो दौर है, वो congress से केवल प्रतिबिंबित होता है, संबोधित होता है, वो emergency के रूप में है, और हम जो आज कर रहे हैं वो सब कुछ लोकतांत्रिक है। मुझे लगता है ये एक ऐसा झूठ है जिस झूठ को हमें ज़रूर एक्सपोज करना होगा, और ये एक ऐसा झूठ है जो अगर जिस पर पर्देदारी बनी रही तो लोकतंत्र हमेशा खतरे में बना रहेगा। यह भी एक सच है दोस्तों।